तीन तलाक का कानून भी मुस्लिम महिलाओं के दर्द पर मरहम नहीं लगा पा रहा है। तीन बच्चों की मां अनीसा बेगम न्याय के लिए दर दर की ठोकरें खा रही है। अनीसा का गुनाह इतना भर है कि उसने पति के अवैध संबंध पर ऐतराज किया। इसकी सजा उसको तीन तलाक के रूप में भुगतनी पड़ रही है। हद तो ये है कि वो न्याय पाने के लिए इस थाने से उस थाने के चक्कर लगाती रही, लेकिन उसका केस दर्ज करने में पुलिस ने दिलचस्पी नहीं दिखाई। थक हार कर विवाहिता ने एसपी से शिकायत की है। दरअसल प्रतापगढ़ जिले के लाल गोपालगंज गांव की रहने वाली मुहम्मद हदीस खान ने अपनी बेटी अनीसा बेगम की शादी साल 2012 में करारी कस्बा के रहने वाले सलमान के साथ की थी। उस वक्त जो भी हो सका पिता ने बेटी को दान दहेज देकर विदा किया था। शुरू में जिंदगी अच्छी चल रही थी, लेकिन 2 साल पहले किसी दूसरी औरत से सलमान का अवैध संबंध हो गया। उसके बाद अनीसा की जिंदगी ससुराल में नरक हो गई। बात बात पर पति सलमान मारता पीटता था। इसके कारण वो मायके चली आई। 21 सितंबर को बेटी की तबीयत बिगड़ गई तो उसने पति को फोन पर बताया। पति ने उसको करारी बुला लिया, कहा कि यहाँ आ जाओ, इलाज कराते हैं। आरोप है कि सुबह जब अनीसा ने बेटे के इलाज की बात कही तो पति सलमान नाराज हो गया, गाली गलौच देने लगा। विरोध करने पर 3 बार तलाक तलाक कहकर घर से भगा दिया। पीड़िता बताती है कि पति के तलाक देने के बाद वो प्रार्थना पत्र लेकर थाने पहुंची, लेकिन पुलिस ने उसकी शिकायत को गंभीरता से नहीं लिया है। थाने के चक्कर लगाकर वो एसपी के दफ्तर पहुंची, जहां पर कार्रवाई का आश्वासन दिया गया है।
क्या हुआ है, किस लिए आई हुई थी आप?
हम यहाँ आए हैं समझौता करने के लिए।
क्या हुआ है?
पति हमारा जो है दूसरे के चक्कर में हमें मार रहा, पीट रहा है और बुलाता है रहने के लिए। जब वहाँ रहने के लिए जाओ तो वहाँ सताता है और मारने लगता है, धमकी देता है, तलाक तलाक कह के भगा देता है। अब
क्या तलाक दे दिया है क्या?
जी बोला कि जाओ भागो यहाँ से अनीसा, मैं तलाक दे रहा हूँ, तलाक दे रहा हूँ, 3 तलाक दे दिया।
क्या कहा? क्या चाहती हैं अब आप?
हम ये चाहते हैं कि हमें मेरा हक मिले। 2.5 लाख हाँ हम रहना चाहते हैं, लेकिन वो खुद ही नहीं रहने देता।
रहना चाहती?
उसके घर वाले बोलते हैं कि बहला फुसला उसको बुला के घर में रखो और पेट्रोल छिड़क के जला दो, मर जाए वो।
नाम बताओ। पुलिस से शिकायत की आपने?
पुलिस से शिकायत किया, अप्लीकेशन दिया, थाना में दिया, करारी में दिया 2 बार, कुंडा क्षेत्र में दिया, प्रतापगढ़ में दिया, महेशगंज में दिया, कहीं नहीं सुनवाई हुआ।
नाम बता दीजिए।
अनीसा मेरा नाम है।
dastak Bharat के लिए कौशाम्बी से अली मुक्तदा की खास Report.